आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर के मधेपुरा के हर एक जगह हम लोग जा जा करके वहां से बाइट ले रहे हैं पब्लिक का क्या रुझान है और पब्लिक किस तरफ वोट करने के लिए जा रहा है। पब्लिक का अगर किनको वोट करेगा, कौन बनेगा मधेपुरा का सांसद। नमस्कार, मैं सोनू, आप देख रहे हैं स्टार्ट ऑफ न्यूज बिहार। हमारे साथ अभी नवीन निषाद जी है, इनसे RJD के पूर्व विधायक प्रत्याशी है, इनसे जानेंगे और विधानसभा प्रभारी है नवीन निषाद जी, इनसे जानते हैं आखिर क्या क्या चल रहा है मधेपुरा के क्षेत्र में और कौन बनेगा मधेपुरा का सांसद। इनसे हमारे चैनल सबसे पहले आपका स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। आप आलमनगर विधानसभा के क्षेत्र में आए हैं, आपका स्वागत है आपके सभी टीमों को।
जी सर, ये बताइए कि अभी किस हिसाब से सर विधान आपके जो लोकसभा में क्षेत्र में आखिर किन के तरफ ज्यादा वोट होगा सर?
देखिए, वोट का तो जहाँ तक बात है वो तो तेजस्वी जी के जो कार्य है, उन्होंने जो सत्रह महीने में कार्य किए हैं और पूरे बिहार के साथ साथ पूरे देश में उनका छाप बैठ गया है मानसिक पटल पर। और खास करके युवा पीढ़ी को उन्होंने जो उन्होंने जो हमारे आदरणीय नेता तेजस्वी जी जो कहते हैं, जो कमिटमेंट करते हैं, वो करते हैं। और फर्क यही है कि मोदी जो जी जो सिर्फ झूठ बोलते हैं, उन्होंने आपका 2014 के चुनाव में आप देखे होंगे, बहुत हुआ महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। और <clears throat> 2014 से पहले उन्होंने कहा था कि जब मतदान करने के लिए आप जाएंगे तो गैस सिलेंडर को एक बार प्रणाम करके जरूर आप जाइएगा।
अच्छा, गैस सिलेंडर का मोदी जी बोला गैस सिलेंडर को प्रणाम करके जाइए, इसका मीनिंग क्या हो सकता है सर?
मीनिंग यही है कि उन्होंने एक महंगाई का सीमांकन किया था कि गैस का जो भाव है लगभग उस समय तीन सौ अठहत्तर रुपया था, लगभग चार सौ मान लिया जाए, चार सौ रुपया है, बहुत महंगा है उनके उस नज़र में।
जी। जी।
और इसलिए कहा था कि प्रणाम करके आप जाइएगा तो तब मत दीजिएगा।
हम्म।
लेकिन मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूँ कि आपके 10 साल के शासनकाल में 400 पहुंचने में 70 साल लगा और 1200 पहुंचने में आपके 10 साल के आपके हाथ में बढ़ गया।
हम्म।
तो माता एवं बहनें सभी युवा साथी के मानस पटल पर छा गए। मोदी जी सिर्फ जुमलेबाज हैं और मतलब समझ लीजिए ना, मदारी देखते हैं कितना ड्रेस बदलते हैं, जिस क्षेत्र में जाएंगे कहीं पर जाएंगे, आप महाराष्ट्र में जाएंगे तो एकनाथ बन जाएंगे, मध्य प्रदेश में जाएंगे तो मोहन यादव बन जाएंगे, तो बहुरूपीय टाइप के हैं।
जी।
तो इसलिए उनकी ना बातों पे लोग अमल कर रहे हैं और ना उनकी जो कमिटमेंट है, चूंकि उनका कमिटमेंट एक भी बता दीजिए, मैं हो सकता है कि मैं RJD से इसलिए ऐसा नहीं है कि उनका जो भी कमिटमेंट है, बोला था कि महंगाई को रोकेंगे, युवाओं को दो करोड़ का रोजगार देंगे, आर्थिक स्थिति में सुधार लाएँगे। आर्थिक स्थिति में किसी भी सेक्टर में, चाहे वैदेशिक नीति हो कि आर्थिक नीति हो, आप सिर्फ़ इसका गोदी मीडिया का मीडिया मैनेजमेंट है, बाकी धरातल पर कुछ नहीं है।
जी।
आप देख लीजिए कि इकोनॉमी सेक्टर में कहता है कि हम तीसरे स्थान पर जबकि इधर ही पंद्रह बीस दिन पहले वर्ल्ड बैंक डब्ल्यू का जो है जारी हुआ, टॉप टेन से बाहर है। तो इसलिए अब विदेश नीति में आप देख लीजिए, बगल का आप श्रीलंका है कि पाकिस्तान है कि कोई भी है, कहीं पर भी संबंध अच्छा नहीं है। लेकिन जो वोट का जो आप देख रहे हैं कि हमारे आदरणीय तेजस्वी जी जो सत्रह महीने में कार्य किया, उन्होंने अपने जो 2020 का चुनाव था विधानसभा का, उसमें उन्होंने वादा किया था कि हमारी सरकार आएगी तो 10 लाख युवाओं को रोज़गार नौकरी देंगे।
शायद सर एक बात जिस तरीके से हर एक जगह तेजस्वी जी बोल रहे हैं कि जो सत्रह साल में नहीं हुआ हम सत्रह महीने में करके दिखाए। हो सकता है उन्हें कि 2024 में उनका चुनाव था इसके वजह से वो बोल दिया और वो नौकरी दे दिया युवा लोग को।
देखिए चुनाव 24 में है, उन्होंने वादा किया था कब?
हम्म।
2020 में, और कुछ सीटों के बेईमानी के वजह से उसमें से हम भी हैं, बेईमानी की वजह से उनका सरकार बनते बनते रह गया था।
जी। हम्म।
लेकिन फिर भी तब मोदी जी पलट के आए इधर, तो यही मोदी जी जब तेजस्वी जी ने कहा था कि हम युवाओं को रोज़गार देंगे तो नौकरी देंगे, तो यही नीतीश जी, यही मोदी जी, नीतीश जी कहते थे कहाँ से पैसा लाएगा, वो संभव है।
हम्म।
हम मोदी जी कहते थे कि चारा चोर का बेटा मतलब जेल से पैसा लाएगा, यही वो दोनों का संबोधन था। और यही तेजस्वी जी ने उनका जो कृत संकल्पित वचन था, उन्होंने बिहार के युवाओं को 10 लाख के उप मुख्यमंत्री रहते हुए सत्रह महीने में सत्रह महीने में लगभग पाँच लाख नौकरियाँ दिया है। चाहे उसमें उसमें किसी भी जाति को नहीं देखा गया कि हिंदू है कि मुस्लिम है, कि सभी वर्गों को दिया गया। किसी महँगाई जो है, अब मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी, आप हमेशा हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं, क्या महँगाई सिर्फ़ मुस्लिम के लिए है? सिलेंडर आप जो खरीदने जाते हैं, क्या मुस्लिम के लिए बारह सौ है, हिंदू के लिए चार सौ रुपया है? तो जब वहाँ भी नहीं है तो उनके जो अनुयायी थे, हम लोग भी देश के प्रधानमंत्री हैं, उनका सम्मान करते हैं, लेकिन आज के इतिहास में, अब तक के इतिहास में सबसे मतलब झूठा प्रधानमंत्री कहिए, और इसी अटल जी का बीजेपी के ही अटल जी थे, उनका अभी भी कार्यों की चर्चा होती है, तो कार्य की चर्चा होती है, इनका सिर्फ़ जुमलेबाज की चर्चा होती है।
उनका कहना था हम ब, ब, भारत को अब बेमिसाल बनाने का काम कर रहे हैं।
हम भारत का बेमिसाल आप देख लीजिए, देश के जो एसेट थे,
जी।
रेलवे का हो कि आईटीसी हो कि बीपीसीएल हो एचसीएल हो देश के नवरत्ना कंपनी जितने भी थे उसको सत्तर परसेंट लगभग बेच चुके। आप 2014 का देख लीजिए कि कितने बेमिसाल कर दिए। 2000 जो गरीब गुरबा का प्लेटफॉर्म टिकट था तीन रुपया से पाँच रुपया हुआ था चौदह में। अभी चौबीस घंटे के लिए हुआ करता था। अभी जो है रेलवे का प्लेटफॉर्म टिकट आपको पचास रुपया लगता है वो भी एक घंटा के लिए। आप समझ लीजिए देश की सारी संपत्ति बेच रहे हैं। यही मान के चलिए दो देश का जो है देश को गुमराह कर रहे हैं। अभी इनका एक ही पेशा है चंदा दो धंधा लो। और उसमें से जो है उसमें से दो ही व्यक्ति के लिए। यही मान के चलिए दो गुजराती देश को चला रहे हैं और दो गुजराती देश को खरीद रहे हैं।
खरीद
अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी जी देश को बेच रहे हैं और गौतम अडानी मुकेश अंबानी खरीद रहे हैं। आप देख लीजिए।
तो क्या लग रहा है सर जिस तरीके से आपके यहाँ जो डॉक्टर चंद्रदीप जी है चुनाव लड़ रहे हैं और इनको चुनाव वोट अगर मिल रहा है ठीक ठाक जिस तरीके से माहौल बना हुआ है आपके क्षेत्र में अगर ये सांसद बनते हैं तो क्या लगता है मधेपुरा किस तरीके से विकास होगा?
देखिए हमारे आदरणीय लालू जी जब मधेपुरा के सांसद थे तो मधेपुरा में रेलवे का फैक्ट्री दिए।
जी। जी।
और 10 साल में मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूँ एनडीए के पिछले 2019 के चुनाव में यहाँ से उनचालीस सांसद उनको मिला।
हम्म। हम्म।
तो उनचालीस सांसद जिस राज्य से मिला क्या एक भी फैक्ट्री लगाए?
नहीं।
लालू जी जब रेलवे मंत्री बने तो बिहार में दो फैक्ट्री लाए।
या।
एक स्लीपर फैक्ट्री और एक यहाँ कोच का फैक्ट्री जो कि एक स्लीपर कोच फैक्ट्री आपका छपरा के सारण में है।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो इसलिए तो लालू जी को इसके विश्व में उनको जो मान्यता विश्व गुरु का माना गया था कि आर्थिक जो सुधार किए थे और रेलवे में जो कायाकल्प किए थे उनका then है। तो इनके पास सिर्फ़ जुमलेबाजी है और आप देखिए यही मोदी जी यही मोदी जी जब सुप्रीम कोर्ट में अपने तरफ़ से हलफनामा दायर किया चंदा के लिए और बोला कि हमको चुनाव का वक्त के बाद जून तक का समय दीजिए। मांगा था ना तीन महीने का समय लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फटकार के बाद कि 24 घंटे के अंदर जब डाटा में खाता के थ्रू पैसा आया है तो 24 घंटे के अंदर दीजिए।
हाँ मांगा।
उसमें से लगभग 85 परसेंट क्लियर हुआ डाटा। उसमें से आप देखबे कि 83 परसेंट जो चंदा है आज किसी भी नेता के यहाँ चाहे किसी कारपोरेट सेक्टर के यहाँ किसी भी जो ईडी सीबीआई का छापेमारी हुआ, आज ही के दिन उनके खाता, बीजेपी के खाता में पैसा आ जाता है इलेक्ट्रोल बॉन्ड के माध्यम से। और यहाँ तो हद तो अब ये पता चला कि जब मोदी जी जब आए थे कि गौ हत्या का बंद होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, हमारे युवा साथी को दिग्भ्रमित करके उन्होंने इसके, उसके बातों को माना, लेकिन उसका मिशन कहाँ था?
हम्म जी। हम्म।
मिशन आज 2024 के मार्च महीना में पता चला, जब पता चला कि एशिया महादेश के सबसे बड़ा बीफ एक्सपोर्टर जो है भाजपा के सांसद हैं, और वो उनका जो कंपनी है एक बार में अढ़ाई सौ करोड़ चंदा दिए हैं।
हम्म। जी।
तो आप समझ लीजिए कि निशाना था पैसा का, धंधा का, और हमारे गरीब गुरबा किसान का आज उसी के परिणाम है कि बैल का, बछड़ा का, एक बकरी के बच्चे का भी कीमत नहीं मिल रहा है।
अच्छा एक बात सही है क्या जिस तरह आप मोदी जी के बारे में बोले, अभी जो कोरोना चला था, कोरोना के कोरोना में वैक्सीन बनाया जा रहा था, क्या बात ये अफवाह है या बात सच्चाई, कहाँ तक ये सच्चाई है? जिस तरीके से कोरोना का वैक्सीन बन रहा था, वैक्सीन बनाने से बीजेपी वाले कुछ चंदा लिए तब उस कंपनी को दिया था बनाने के लिए।
वो तो सुप्रीम कोर्ट के हम शुक्रगुजार हैं कि सुप्रीम कोर्ट का, जिन्होंने सभी बातों को, कोविशील्ड जो है 560 करोड़ रुपया चंदा दिए हैं, एक दो करोड़ का बात थोड़े, 560 करोड़।
हम्म। जी। हम्म।
तो इसलिए मोदी जी का फंडा ही वही है, चंदा दो धंधा लो।
तो क्या लग रहा है सर जिस तरीके से आ, मोदी जी का कितना महिला ये भी कह रही है कि हम वो वोट मोदी जी को कर रहे हैं क्योंकि मोदी जी हमें गैस सिलेंडर दिए हैं और उसके बाद चावल ये दे रहे हैं, तो ऐसा की कहना है?
गैस सिलेंडर कब आया?
हम्म।
मोदी जी के समय में आया कि उसके पहले आया था?
उसके पहले आया था।
उसके पहले 400 में मिलता था।
हम्म।
तो उन्होंने उज्ज्वला योजना के तहत किया कि भाई हमको माँ बहने के आंखों में धुआं देखा नहीं जाता है, लेकिन उनके आंखों के रोशनी गायब कर दी इतना महंगाई के ला के।
हम्म। जी। हम्म।
तो आप समझ लीजिए कि जो राशन की बात आप किए, तो क्या मोदी जी से पहले राशन मिल रहा था कि अभी मोदी जी के आने के बाद मिला?
जी।
मैं पहले मिल रहा था ना।
पहले मिल रहा था। हम्म।
तो ये कांग्रेस सरकार का जो यूपीए गठबंधन का सरकार था उसी समय से ये चल रहा है।
जी। हम्म।
इसने सिर्फ क्या किया है कि वोट का कीमत लगा दिया।
जी।
उस समय जो था तेरह रुपया में उसको पांच किलो अनाज मिलता था, और अभी मोदी जी ने उसका फार्मूला, चूंकि उनका आप जानबे कर गुजराती है, उस गुना भाग करने में तो आगे रहते, बेनिफिट कैसे होगा, सरकार मेरा कैसे बने, तो उन्होंने तेरह रुपया देखी, चूंकि अनाज तो पहले भी मिल रहा था, गरीब को मिल रहा था तेरह रुपया में, उस तेरह रुपया के पिछले चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में उन्होंने माफ किया, और जो कि अनवरत जारी है।
हम्म।
और वो कहते हैं कि दूसरा जो है पार्टी जो है रेवड़ी बांटता है, सिर्फ एक व्यक्ति का पांच साल का कीमत उन्होंने तेरह रुपया महीना लगाया। आप आकलन कीजिए कि इन्होंने कितना बड़ा लोगों के साथ धोखा कर रहा है। तो इसलिए हमारे जनता इतना भी इतनी बात को समझ चुके हैं कि सच्चाई क्या है, वोट हमको किसको देना है, ना कि सिर्फ़ हिंदू मुस्लिम पे, उनको सिर्फ़ मुद्दे की बात होनी चाहिए।
हुँ। देना। जी।
और उन्होंने अभी जो है सिर्फ़ रोज़गार का, हमारे तेजस्वी जी ने जो नौकरी का बात की है, आप देखे लिए, इनकी सरकार अगर इंडिया गठबंधन की सरकार, बिजली दो सौ यूनिट फ्री हो जाएगा, यही अनाज पाँच किलो से बढ़ के दस किलो हो जाएगा।
हुँ। जी। हुँ।
तो विभिन्न वादों जो तेजस्वी जी कमिटमेंट किए हैं वो उनको मिलेगा। आप देख लीजिए कि अभी भी बिहार में क्या प्रधानमंत्री जी का इतना सभ्य भाषा का प्रयोग सही है किसी भी जात के लिए? नहीं होना चाहिए। लेकिन उनको पता चल गया है कि दो बार का फ़ेज़ जो है इलेक्शन में वो कहीं नहीं टिके हैं। और बिहार में एक अकेला सब प्रभारी, बिहार का जो शेर है आदरणीय तेजस्वी यादव ने सभी एनडीए के गठबंधन को 40-40 हेलीकॉप्टर घूम रहे हैं और 40 कोई आदमी नहीं सुनने के आ रहे हैं।
हुँ, हुँ।
और लेकिन जब तेजस्वी जी का जहां भी सभा होता, आप देखेंगे कि चौसा में भी था, मेरे यहाँ का कार्यक्रम था, तो लोगों को उनको सुनने उत्सुकता है कि नहीं इनमें कार्य क्षमता है, कार्य जो कहते हैं वो करते हैं।
हुँ। हाँ, हाँ। उत्सुकता है। करते हैं।
मोदी जी की तरह सिर्फ़ बोलते नहीं है, सिर्फ़ झूठ नहीं बोलते हैं।
चौसा में हम गए थे ग्राउंड रिपोर्टिंग करने के लिए, जब मेरे मैडम पूछ रही थी तो युवकों सबसे, एक युवक ने बोला मेरा शादी नहीं हो रहा था, जब से इनका सरकार आया था तो मेरा शादी हो गया।
तो वही तो वही तो आप समझ लीजिए ना कि युवा पीढ़ी को कितना मतलब कि आज़ाद भारत में पहली बार भारत सरकार के केंद्रीय रेलवे बोर्ड के द्वारा तिरपन सौ का मात्र वैकेंसी हुआ।
हाँ। हुँ। जी।
जब हमारा देश गुलाम था, जब पहली बार आज़ाद हुआ तो तिरानवे हज़ार की वैकेंसी हुई थी। और अभी आप देख लीजिए कि 10 साल में तिरपन सौ का वैकेंसी दिया। तो इसलिए संवैधानिक पद, संवैधानिक पदों को, संविधान को खत्म करने की साजिश है।
हुँ, हुँ।
और लेटरल एंट्री के माध्यम से, या अभी वर्तमान में जो ओम बिरला है लोकसभा स्पीकर, उनकी बेटी जो देश के संवैधानिक पद पर है, नब्बे सीट आईएएस का जो है रिजर्व रखा गया लेटरल एंट्री के माध्यम से, उसमें कंपनी जिसको चाहेगी वहां पर बैठाएगा।
जी। हुँ। जी।
तो इसलिए संविधान के साथ साथ इनका छेड़छाड़ करने का मंशा है। और इस बार चुनाव सिर्फ वोट का सरकार बनाने का नहीं है, सवाल यहाँ है कि संविधान बचाने का है और ये जो है मतलब जुमलेबाज से मुक्ति के लिए है। युवा के जिस सपनों को उन्होंने जो बेचता है उसको बचाने का समय है। इसलिए और हमारे यहाँ जो कैंडिडेट हैं आदरणीय professor Chandradeep Yadav ji gold medalist हैं और पटना कॉमर्स कॉलेज का हेड ऑफ डिपार्टमेंट इंग्लिश का प्रोफेसर हैं, तो विद्वान है, सभ्य है और उनका राजनीतिक परिवार से भी ताल्लुक रखते हैं।
हुँ। जी।
पूर्व सांसद हमारे आदरणीय लालू जी का दिया हुआ यूनिवर्सिटी, उसमें पहला वीसी थे उनके पिताजी, तो इसलिए उनका स्वच्छ छवि के हैं और अच्छे हैं और मृदुभाषी हैं।
हुँ, हुँ।
सबों को आप देखे होंगे कि प्रचार के क्रम में भी छोटे को गले लगाते हैं, बड़े से आशीर्वाद लेते हैं और 92 परसेंट जो है एनडीए का जो कैंडिडेट है उसको स्टेज पर भी उठाना पड़ता है। जैसे कि अभी आप देखे होंगे कि हमारे आलमनगर में आए थे दिनेश चंद्र बाबू माननीय सांसद साहब, उनको उठाने के लिए उठाया गया। आप समझ लीजिए जनता का प्रतिनिधित्व करेंगे और लोकसभा के सदन में उनको उठाने के लिए तो दूसरा आदमी तो आएगा नहीं, तो उनका उठने जब उठते हैं तो पैर डगमगाते हैं और जब बोलते हैं तो मुंह डोलता है। तो हमारी और बाकी इलाके की समस्या वहाँ क्या रख पाएंगे? तो इसलिए युवा और ओजस्वी वक्ता, ओजस्वी ज्ञान के भंडार आदरणीय प्रोफेसर चंद्रदीप यादव जी को हम मधेपुरा लोकसभा के तमाम सम्मानित मतदाताओं से आग्रह करते हैं कि आपका एक एक वोट सात तारीख को हमारे आदरणीय जो लालू यादव का जो सिपाही बन के यहाँ हमारे बीच आए हैं कैंडिडेट के रूप में, उनको आप जिताने का प्रयास करें और एक एक वोट आदरणीय प्रोफेसर चंद्रदीप यादव को जी को दें।